आम जनता तक अन पहुँचाने वाले महराज के किसानों को समझ ही नहीं आ रहा है। योहां से या रोएं। किसी आपदा में फसल खराब होने पर कम से कम लागत ना डूबे। इसलिए प्रधानमंतरी फसल वीमा योजना में प्रीमियम भर वीमा लिया था। लेकिन अब जब बीमा लेने का समय आया तो किसी की खाते में 1.70 पैसे आये तो किसी की खाते में 37.31 पैसे। परभणी जिले के दासला तहसील के किष्णा राउत ने दो एकर खेद में सोयावीन की फसल के लिए 455 रुपे का प्रीमियम भरा था। लेकिन फसल का नुक्सान होने के बाद दासला तहसील के किसान पांडूरं कदम के अकाउंट में 37.31 पैसे। के पूरा चेक किया तो उन्होंने खुद होके कागदों पे लिखा है कि 90% मेरा लॉस हो चुका है। तभी भी मुझे जो कमपेसेशन मिला है वो उनली 37 रुपीज और 31 पैसा। का परभणी जिले के किसानों की समझा को लेकर जब NDTV के परभणी के प्रत्निदी कनया खंडेलवाल ने जिले के कलेक्टर और इंसरेंस कमपनी की सानी साका से संपर्क किया तो कलेक्टर की तरब से जवाब आया है कि मामले की समिश्या जारी है इसलिए अभी बयान नहीं दे सकते जबकि इंसरेंस कमपनी की तरब से गोल मुल जवाब दिये गए लेकिन इस बिच NDTV के फोन के बाद किसान पांडूरं कदम जिनके एकाउंट में सिर्फ 37 रुपे 31 पैसे आये थे उनके एकाउंट में अब 1715 रुपे और जमा हो गए है जब उन्होंने NDTV के जो रिपोर्टर है उन्होंने उस ICIS या लोंबाड नाम के कमपनी से बात की तब उस कमपनी ने कल रात को मैं मैसेज दिखाऊंगा कल रात को उस कमपनी ने मुझे 1715 रुपे मेरे आकाउंट में क्रेडिट किये इस बीच परभणी के जिला क्रिशी अधिक्षक में भरोसा दिलाया है कि किसानों के अकाउंट में कम से कम 1000 रुपे आएंगे फसल के नुकसान के अनुपात में कम भीमा मिलने के शिकायद सिर्फ परभणी जिले में नहीं महराश्ट के दूसरे जिलों में भी है बुलडाना में तो किसान आंदोलन पर उतराये हैं आरोप है कि बुलडाना जिले की बीमा कमपनी ने दफ्तर बंग कर दिया है बुलडाना के क्रिशी अधिकारी को शहर पुलिस साने में इंसुरेंस कमपनी के खिलाप लिखित शिकायद देनी पड़ी है AIC क्रॉप इंसुरेंस कमपनी महराष्टर में 16 डिस्टिक में काम करती है ये कमपनी ने किसानों के खाते में बहुत कम पैसे दाले हुए है मुआवजा कम मिला हुआ है प्रिमियम से भी कम पैसे किसानों के आकाउट में जमा हुए है इसलिए कमपनी के बारे में किसानों के मन में गुस्सा है हम बहुत बार agriculture officer की तरफ गए ये कमपनी के officer की तरफ गए बुल्डाना डिस्टिक के ये से होने वहाँ ठाने में ये कमपनी के खिलाप में complaint भी दर्च करी हुए है लेकिन अभी तक ये कमपनी ने किसानों को मुआव करने का दावा करने वाली राजनेतिक पार्टियां चाहे वह विपक्ष में हो या सरकार में इस मुद्धे पर सभी चुक हैं परभनी से कनहिया खंडेलवाद और मुंबई से शोहित मिस्रा के साथ सुनिल जिंग एंडिटिव इंडिया के लिए